मदरसों में गूंजेंगे अब संस्कृत के श्लोक। Madrasa Education Board ने की तैयारियां शुरू। संस्कृत के साथ मदरसों में अरबी भी पढ़ाई जाएगी। देवभूमि उत्तराखंड के मदरसों में अब जल्दी उर्दू के साथ संस्कृत के श्लोक भी गूंजते सुनाई देंगे, जिसको लेकर उत्तराखंड Madrasa Education Board ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसके अलावा मदरसों में अरबी भी पढ़ाई जाएगी। इसकी जानकारी उत्तराखंड Madrasa Education Board के अध्यक्ष मुफ्ती शमून काजमी ने दी है। उनका कहना है कि दोनों प्राचीन भाषा एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। उत्तराखंड में मदरसा एजुकेशन बोर्ड और मदरसों में लगातार रिफॉर्म के चलते अब कई ऐसे नए प्रावधान किए जाएंगे जिन्हें अब तक तर्कसंगत नहीं समझा जाता था।
मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि संस्कृत और अरबी ये दोनों बहुत प्राचीन ज़बानें हैं और दोनों का जो कल्चर है वो एक दूसरे से मिलता जुलता है। मैं ये समझता हूँ कि अगर आज के इस परिप्रेक्ष्य में मौलवी को संस्कृत सिखा दी जाए और पंडित जी अरबी जान लें तो हमारे बहुत सारे हमारे मसाइल हल हो जाएंगे। और बहुत दिन के बाद एक ऐसी सरकार कार्य कर रही है इस देश के अंदर। ये मैं ये कहने में बिल्कुल मुझे कोई संकोच नहीं है कि आज के देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, उनकी जो कार्यशैली है उसने देश को मजबूत बनाया है, पूरे विश्व के अंदर हमारी पहचान बनाई है। और हमारे उत्तराखंड राज्य के माननीय मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी जी, दोनों की बैकग्राउंड कोई राजनीति से जुड़ी हुई नहीं है, यानी सामाजिक कार्यों से जुड़ी।
उत्तराखंड के मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों के लिए मदरसा बोर्ड ने एक नई पहल की है। इसे उत्तराखंड मदरसा शिक्षा बोर्ड में पंजीकृत 400 मदरसों में ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में रखा जाएगा। गौरतलब है कि मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों के सर्वांगीण विकास के लिए समय समय पर बदलाव किए जाते रहे हैं। इससे पहले मदरसों में मॉडर्न शिक्षा पद्धति लागू की गई थी, जिसके तहत हिंदी, गणित, अंग्रेजी विषयों को पढ़ाना शुरू किया गया था। इन बदलावों से पहले मदरसों में सिर्फ उर्दू, अरबी और धार्मिक प्रैक्टिस बच्चों को कराई जाती थी। उत्तराखंड के मदरसों में छात्रों को संस्कृत की शिक्षा पंडित देंगे। इसके लिए बोर्ड ने औपचारिक प्रस्ताव का ड्राफ्ट तैयार कर लिया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए देहरादून से आशीष रमोला की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।